तुम लोग अपने मतलब के लिए अपना इमान बेचते हो, अपना वतल बेचते हो अब इस जुबान को लगाम दो साब, मैं समझ गया आप लोगों की साज़िश को जो इन हत्यारों को मैं भवानी प्रसाद की मौत बनाना चाहता था उन्हें हत्यारों की ढाल बनाकर आप मुझे पसाना चाहते हैं यह सब क्या है बेटा? यह क्या बताएगा? मैं बताता हूँ तेरा बेटा देश का तुश्मन है दंगे फसाद करवाने वालों को यह हत्यार सप्लाई करता है और वैसे भी तुम लोगों के पास है क्या? या तो AK-47 है या इस देश के लिए नफरत है ASP, यह नफरत तुम जैसे बेइमानों ने अपने सुआद के लिए पैदा की है हर इंसान पहले हिंदोस्तारी है फिर बाद में मुसल्मान या हिंदू इस देश के अजादी के लिए जितना खून हिंदूवें ने पाया है उतना ही खून मुसल्मानों ने पाया है अरे बंद कर ये हिंदू और मुसल्मान के नाम पर देश को बाटने का खेल क्योंकि जिस दिन इस जनता को ये खेल समझ में आ गया ना उस दिन तुम्हें अपना सर छुपाने के लिए ये जमीन भी कम पड़ेगी अगर अब भी तुम एक सच्छे हिंदुसानी हो तो जाकर अरेस्ट करो उस भवानी को जिसके तुम तलाल हो तमाम गवाहों और बयानों को मद्य नज़र अखते हुए अदालत इस नतीजे पर पहुची है कि मुझरिम हुसाइन अवाइद हत्यारों का धंधा करता है लिहाज़ा अदालत मुझरिम हुसाइन को पास साल की सेक्शन 25 आम सेक्ट के तहत बामुशकस सजा देती है हुआ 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 है देख लिया भवानी परसाद लला से तकराने का अंजाम अबनी परबादी का पीच तूने बोया है पसल मैं काटूंगा जय से छूटते ही तेरा नाम और निशान मिटा दूंगा खुदा हाफिस इंस्पेक्टर वर्मा है यह है है आप इसक्राइब मैं आप स्वाश्ड एफर नेतु तुसिंह आए आए बैठिया बैठिया आपको गोली लगी इस बात का बहुत अफसोस हुआ ताजवे आजकल पुलिस वाले ही पुलिस वालों पर गोलिया चला रहे हैं वो सब ठीक है मगर आप मेरे पास क्यों आई हैं सीम अर्डर केस के चश्मदीत गवां है और फिर आपके साथ भी तो ज्यात्ती हुई है क्या कि पुलिस डिपार्टमेंने हमारे लिए मेरे पती को गोली लगी कि पूछने भी नहीं आया हां मैडम आप के आगे हार जोड़ती हूं आप हमारे पर रहम कीजिए मैडम इसकी बात का बुरा मत मानिएगा मैडम प्लीज आप चाहिए प्लीज मैडम हम पर रहम काई खाये ठेरिये मेडम CM का मर्डर होम मिनिस्टर भावानी परसाथ की साजिष्थी और तुम पर गोलियां किसने चले SP वागमारे ने थैंक यू वर्यमच एंस्पेक्टर वर्मा एंस्पेक्टर वर्मा दर्माज़े खोलो मर्यादा में रहकर बात करो अफिसर हमारी पोजिशन भी तुम से कम नहीं है आपकी पोजिशन का ख्याल करके ही मैं आपसे अदब से बात कर रही हूं वर्ना बैठे बैठे बैठ जाए घबराई नहीं बैठ जाए तरस आता है आप पर हर सबूत है मेरे पास आपकी गिरफतारी का वागपार bearings अपने आपको कानून के हवाले कर दीजे इसी वे आपकी कितनी पावर तुमारे पास है ना इसनी मेरे पास भी है अगर हम लोगों को उनके नाग किये हुए गुनाहों की कानूनी सजा दिलवा सकते हैं हम माहर हैं, इसलिए हमसे टक्राना नहीं, वरना देली से जिन्दा आई हो कफन बॉक्स में लाश बिचवा दूंगा खराब हो गया का, अरे जिसके तुम बात करें हो, वो बहुत ही इमानदार, होनार और अच्छा अफसर है अमरी स्टेट का, वो कहें मारेगा इंस्पेक्टर को भाई क्योंकि इंस्पेक्टर वर्मा सीम मर्डर केस का चश्मदीद गवा था ठीक है, कोई इंस्पेक्टर मर गया, उसका कतल हो गया, उसको किसी ने मार दिया, लेकिन ज़रूरी थोड़े ही है कि बाग मारे नहीं उसे मारा सर, सारी वार्दात मेरी आखों के सामने हुई है, कोई और उसे क्यों मारेगा ए मैडम, EBPL भवानी परसाद लल्ला का इस्टेट है, कोई तुम्हारा दिल्ली नहीं, यहां पर तुम महमान बनकर आई हो, महमान बनकर ही रहो, मालकिन बनने की कोसिज मत करो, और एक बात सुन लो, यह जो तुम खाब देख रही हो ना, कि तुम्हारे कंधों पर और तमग लगे हुएं, वो भी उतर जाएंगे, और तुम्हारी बर्दी को, तुम्हारा कफन बना कर, तुम्हें समसान पहुचा दूगा हम, और नीदो सिंग जब कोई मिशन पर निकलती है, तो कफन अपने साथ लेकर चलती है, या तो दुश्मन को पहना देती है, या खुद पहन हमने भवानी परसाद लला ने मरवाया, अब कर ले जो तू करना चाहती है, लेकर एक बाद रख, अपनी अम्मा को जरूर बता दियो, जो पहले ही अपने देश भक्तपती को खोच की है, कि बहुच जल्द वो अपनी इस आुलाद से भी हाथ धोने वाली है, नाव गेट आ चालेंज बता चल गया है, मगर एक बात तो बताओगी, यह भावानी प्रसाद खुछ सीम क्यों नहीं बना, इसमें भी उसकी चाला की है सर, वो अच्छी तरह जानता है कि अगर वो फॉरण सीम बन गया, तो मीडिया और कानून उसे जीने नहीं देगा, इसलिए उसने अपने मामू पिला दीजे, अच्छा मैं लाती हूँ सर, मैं बहुत जल्द भावानी प्रशाद और उसके साथियों को कानून के सामने एक्सपोस कर दूँगी, आए माजी, लो बेटा, लो एक है वाव क्या रंगड़ेलिया मनाय जा रही है कौन इस सब क्या हो रहा है कौन इस सब क्या हो रहा है कौन है इस अच्ट आप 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 कि शर्म नहीं आती है है कानुन की रखवालों की मां होकर एक मुझरिम से इश्क फर्मा रही है वो भी इस उम्र में क्या वापास कर रहे हैं कौन है आप कि एस पी वागमारी और मैडम जिस आदमी से आप इश्क फर्मा रही है वह जेल से भागा हुआ मुझरिम है पता नहीं कितने जुर्म किया है इसने ले चला से चल अब चल्ट सुनी अ माजी माजी वह अपनी नितु सिंग मैडम है न उनको पुलस ने ग्रफतार कर लिया क्या है